नमस्कर दोस्तों इस वीडियो में मैं आज आपको जीओ फाई एम टू एस राउटर की डिसेंब्लिंग असेंब्लिंग और कुछ इंटर्नल कंपोनेंट के बारे में जान करें दूंगा आसा है आपको यह वीडियो पसंद आएगा जैसे कि आप देख रहे हैं हमने अपनी बैटरी का कावर और बैटरी को रिमूव कर दिया है अब आपको सामने च्छे स्कूर तिकेंगे इंस भी स्कूर को आप वन बाई वन करके फोल दीजिए आपको प्राइन टूल का यूज कर सकते हैं या फिंगर डिल का भी यूज कर सकते हैं यहां देख सकते हैं आपको मदरबोड दीखाए देगा जिस पर सिम कर स्लोट और मेमरी कर स्लोट लगा हुआ है मदरबोड का अलग करने के लिए दोनों साइड से आप जेंटली प्रेस किजिए मदरबोड डिटेच हो जाएगा यह सेल्वर एंटिना वाइफा एंटिना की लोकेशन बताई गई है यहां आप देख सकते हैं इसका बैक लोकेशन बैक पार्ट है यह इसका फंट साइड है अब इसके इंटर्नल कंपोनेंट्स को देखने के लिए हमें इसके उपर की जो सिल्ड लगे हुए है मैटल की उसको प्राइंग टूल से लिटाना पड़ेगा यहां मैं पतले पिन का एक स्कुरू ड्रैवर यूज कर रहा हूँ आप भी है चाहे यूज कर सकते हैं या कोई और प्लास्टिक का प्राइंग टूल यूज चर सकते हैं सावधानी यही रखे कि कोई भी अंदर का स्मॉल कंपोनेंट आपके प्राइंग टूल से टच होके कहीं डिस होल्डर ना हो जाए तो काफी सावधानी बढ़ती है यह देखिए इसका फंट साइड इसमें यह सारे कंपोनेंट दिखाए गया है अब पीछे का साइड पूलता है हम तो सावधानी बढ़ती जिएगा इसमें पूरी तरह से यहां पर आप देख सकते हैं यह लीथियम बैट्री स्विचिंग जड़ जड़ा इसी है यह रिसेट बटन है और एक डबलू पे स्विच भी है यह देख सकते हैं आपने कैमने पूरी तरह से इसको रिमोड दिया है यह सारे कंपोनेंट आपको स्कुन पर विजिबल हो रहे हैं तो अभी अब इसको वापस असेंबल करते हैं और दिखते हैं कि हमारा वराउटर अभी भी वर्किंग कर रहा है या नहीं प्लेट्स लगाते टेम बहुत ही जैंटल प्रेसर दीजिएगा अब आप इसको एक साइड से पहले जो है अटेच कीजिए और सेकिंड साइड से आप जेंटली प्रेस कीजिए पूल कीजिए नीचे की तरह और यह इसमें फिक्स हो जाएगा अब आपका जो इसका कवर है तो बैटरी को होल्ड करता है इसको आप इस पे जेंटली प्रेस करके फिक्स कर दीजिए अब आपने जो स्क्रू रिमूव किये थे उनको वन बाई वन फिर से लगा दीजिए आपको यह वीडियो काफी पसंद आया होगा तो ज्यादा ज्यादा इस वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन खुलता रहें जैसे ही ऐसे नए वीडियोज अपलोड करता रहूंगा थेंक्यू थेंक्यू फॉर वाचिंग कि लेते हैं क्योंक्यू है कि जैकि दोगम है आपको